नमस्कार, मैं Amarendra Tiwari all time public India पे आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, 21 नए मामलों की पुष्टि हुई है। हजारीबाग से 7 नए संक्रमण के केसेस मिले हैं। इसके अलावे पूर्वी सिंहभूम, Ramgarh से 4-4 मामलों की पुष्टि हुई है। कोडरमा से 3 मरीज मिले हैं। पश्चिमी सिंहभूम, Latehar और रांची से एक-एक मरीज की पुष्टि हो गई है। राज्य में मरीजों का जो recovery rate है वो भी बढ़कर बयालीस परसेंट तक आ गया है। इसी के साथ जो है बढ़ते हैं अगले महत्वपूर्ण अपडेट की तरफ। राज्य में जो है 15 तारीख से स्कूल खोलने पे संशय की स्थिति बनी हुई है। राज्य से जो है शिक्षा परियोजना ने, परिषद ने जो है ये साफ कर दिया है जिला के शिक्षा पदाधिकारियों को कि जिस तरीके से संक्रमण के केसेस मिल रहे हैं और बाहर से जिस बड़ी संख्या में लोग लौट रहे हैं उनके क्वारंटाइन, क्वारंटीन सेंटर्स की व्यवस्था करना और बाकी चीज़ों में स्कूल की इन्वॉल्वमेंट के कारण हो सकता है कि इसमें जो है थोड़ा और वक्त लगे। इसके लिए सरकार जो है पूरी तरीके से तैयारी कर रही है। बढ़ते हैं अगले महत्वपूर्ण खबर की ओर। Hemant Soren साहब ने एक बार फिर से कहा है कि स्थानीय लोगों के हक को जो है वो छीनने नहीं दिया जाएगा। उनका साफ इशारा था कि जो 25 करोड़ तक के जो ठेके हैं उसमें लोकल संवेदकों को प्रमुखता दी जाएगी, जिसके कारण जो jharkhand के लोग हैं वो स्वरोजगार और यहाँ के मजदूर रोजगार की तरफ जो है वो अपना बढ़ पाएंगे और यहाँ के जो ठेके यहाँ के संवेदकों को दिए जाएंगे उससे जो है स्थानीय लोगों को काफी फायदा होगा। बढ़ते हैं अगले महत्वपूर्ण अपडेट की तरफ। आज जो है पहली फ्लाइट जो है पहली फ्लाइट से प्रवासी मजदूर जो है रांची लौट रहे हैं, क्योंकि Hemant Soren सरकार ने पहले भी कहा था कि प्लेन से जो है प्रवासी मजदूरों को लाएंगे अगर जरूरत पड़ी तो। बेंगलुरु के कुछ लोगों ने सहयोग किया, एक संस्थान ने जो है एलुमनाई नेशनल लॉ जो संस्थान है उन्होंने सहयोग किया है और इसी के माध्यम से जो है लोग यहां पर फ्लाइट से पहुंच रहे हैं। बढ़ते हैं अगले महत्वपूर्ण खबर की ओर। rims में OPD सेवा जो है अब तक चालू नहीं हो पाई। इसको लेकर हालांकि स्वास्थ्य सचिव ने चिट्ठी जारी करके सभी सरकारी और गैर सरकारी अस्पतालों में OPD सेवा शुरू करने को लेकर जो है बातें कही थी, लेकिन rims में डॉक्टर्स जो कि ज़्यादा यहाँ पर कोविड वार्ड में जो है ड्यूटी कर रहे हैं, ऐसी स्थिति में ये तय नहीं हो पा रहा है कि यहाँ पर OPD सेवा शुरू हो पाएगी या नहीं हो पाएगी। अभी देखते हैं 1 जून से शायद जो है लगातार जो विशेषज्ञों की राय लेकर वहां पर डीके सिंह साहब ने कहा, जो कि निदेशक हैं, कि विशेषज्ञों की राय के बाद जो है ये पता चल पाएगा कि हम वैसी स्थिति में हैं जिससे कि ये सेवा चालू हो या फिर नहीं चालू हो। बढ़ते हैं अगले महत्वपूर्ण अपडेट की तरफ। रांची जो है वहां पर आपने देखा कि एक महिला जो बस दुर्घटना में दुर्घटनाग्रस्त हो गई थी, उनका हाथ जो है वो अलग हो गया था उनके सर्जरी के दरमियान जो है उनकी टेस्टिंग की गई और वो महिला जो है कोरोना पॉजिटिव पाई गई। हजारीबाग में जो मामले मिले उसमें ज़्यादातर बाहर से आए हुए प्रवासी लोगों के मामले हैं। इसी तरीके से जमशेदपुर में जो मामले मिले, पश्चिमी सिंहभूम में जो मामला मिला, प्रवासी लोगों के ही ज़्यादातर मामले हैं। Ramgarh से जो मामले मिले हैं, मांडू प्रखंड से ज़्यादा मामले मिले हैं, क्योंकि 24 घंटे में कोई केस नहीं मिला था और फिर जब वापस आया तो चार वहां पर केसेस जो हैं वो उसकी पुष्टि हुई है। तो एक तरीके से राज्य में 16 मरीज ठीक हुए, स्वस्थ हुए और मरीज की रिकवरी रेट जो है बयालीस प्रतिशत तक पहुंची। लेकिन इसी के साथ 21 नए मामलों, मामले जो हैं वो राज्य में निकलकर सामने आए हैं। बढ़ते हैं अगले महत्वपूर्ण अपडेट की तरफ। शिक्षा मंत्री के साथ स्कूल प्रशासन और अभिभावकों की अलग-अलग बैठक जो है वो पूरी तरीके से कामयाब नहीं हो पाई। स्कूल प्रशासन ने जहां कहा कि ट्यूशन फीस, अ, के, अ, बढ़ाया नहीं जाएगा, बस फीस लिए नहीं जाएंगे, वहीं दूसरी ओर अभिभावकों का कहना है कि वो सिर्फ ट्यूशन फीस ही दे पाएंगे, अगर उसके अलावा कोई फीस मांगी जाएगी तो वो कोर्ट जाएंगे। अब मुख्य सचिव के अध्यक्षता में जो है दोनों पार्टियों की एक साथ संयुक्त बैठक होगी और फीस वृद्धि पर जो है निर्णय उसमें होगा। फीस कितने लिए जाएंगे इस पर भी निर्णय उसी बैठक में होगा। हालांकि इस बैठक के में जो है मंत्री जी, शिक्षा मंत्री जी काफ़ी जो है चिढ़े हुए दिखे। उन्होंने कहा कि उन्होंने अपील की थी फीस नहीं लेने को लेकर, लेकिन ऐसा लगता है कि शिक्षा मंत्री जो है बनना उनको, उन्होंने कहा कि लगता है कि मैं शिक्षा मंत्री हूं ही नहीं, जिस तरीके से उनके अपील को नकार दिया गया। तो अब देखने वाली बात होगी, इस पे जो भी अपडेट आएगा वो हम आपको बताते रहेंगे। बढ़ते हैं अगले महत्वपूर्ण खबर की ओर। राज्य में पे-, जो पेंडिंग सैंपल्स का है वह लेवल वो धीरे-धीरे बढ़ रहा है। जिस तरीके से लोगों का आना जो है एक तरीके से बढ़ रहा है, प्रवासी लोग यहां पर आ रहे हैं, जांच लैब पर लोड बढ़ रहा है और इसी के साथ पेंडिंग सैंपल्स भी राज्य में बढ़ते ही जा रहे हैं। जो भी फर्दर अपडेट्स आते रहेंगे हम आपको बताते रहेंगे। सीबीएसई ने एक सुविधा दी है बच्चों को, जो उनके एग्जाम्स हैं वो जहां हैं उसके आसपास ही वो परीक्षा केंद्र ढूंढ सकते हैं और इससे जो है राज्य के jharkhand में भी लोगों को, बच्चों को, अभिभावकों को काफ़ी फायदा होने जा रहा है। बढ़ते हैं अगले महत्वपूर्ण अपडेट की तरफ। सीएम Hemant Soren साहब ने आदेश दिया उद्योग धंधे जो है अब शहरी क्षेत्रों में भी खोले जाएंगे। छूट एक तरीके से दी गई है। टाटा मोटर्स में भी काम जो है अब शुरू हो गया है। एक तरीके से उद्योग धंधे खोलने को लेकर भाजपा भी बार-बार प्रश्न चिन्ह उठा रही थी। बाबूलाल मरांडी साहब ने जो है ताजा मांग किया था Hemant Soren सरकार से कि जल्द से जल्द जो है उद्योग धंधे जो है खोले जाएं ताकि आर्थिक गतिविधियां जो है राज्य में पटरी पर धीरे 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 आने लगे। बढ़ते हैं अगले महत्वपूर्ण खबर की ओर। रामेश्वर उरांव साहब ने जो है एक बात कही। उन्होंने कहा कि लोगों के खाते में अगर सीधे सीधे पैसे ट्रांसफर कर दिए जाते हैं तो बहुत सारे लोगों को इसका फायदा होगा, क्योंकि एक तरफ जहां राज्य में बेरोजगारी की दर ज्यादा है, वहीं दूसरी तरफ जो है ये संकट इस वक्त जो है बहुत बड़ा है। लोगों के जिनके रोजगार छूट गए, जो बाहर से यहां लौटे, कंपनियों में जिनका काम था उनके रोजगार छूट गए, उनको डायरेक्ट पैसे जो है भेजकर मदद करने के लिए jharkhand की सरकार जो है सोच रही है। अब ये पैसा कहां से आएगा, क्या केंद्र से ये पैसे की मांग होगी, ये तो वक्त ही बताएगा। वक्त के साथ बदलती हुई सियासत और समय के साथ बदलती हुई नजाकत के बीच जो भी चीजें आती है सामने, Alltime Public India प्रमुखता से आपके बीच उसको रखने का काम करती है। वीडियो कैसी लगी जरूर बताइएगा। चैनल पे अगर आप नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और Alltime Public India देखते रहिए। स्टे अपडेट, जहां तक संभव होगा हम आपको हर अपडेट से रूबरू कराते रहेंगे। जय हिंद, जय भारत, जोहार jharkhand, जय jharkhand.